दिल्ली में सत्तादारी आमादनी पार्टी और मुख्य विपक्ष बीजेटी के बीज का टसल कभी खत्म होने का नाम नहीं लेता और इस वक्त तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं सिविल लाइन्स की जहां पर बीजेटी की महीला मोर्चा की तमाम सतस्य जो है वो पहुची हु दूसरे में लिखा है गेट वेल सून के जिवाल जी यह महीला मोर्चा है जो यहां पर पहुची है महीलाओं से बात करेंगे इससे बहले एक बार आपको सिक्यॉरिटी अरेजमन दिखा दो देखे तमाम पुलिस कर्मी यहां पर मौजूद है इस पूरी रोड को जहां पर प्रदर्शन चल रहा है इसे भी बात करते हैं प्रियल जी हमारे साथ है वाइस प्रडर्शनन महीला पूर्चा की क्या कारण है इस प्रोटेस का आप क्यों गेट वेल सुन? जी देखे हम इतने गए बीते समय से जितने भी धरने प्रदर्शन करते हुए चले आ रहे हैं और हम सब जानते हैं कि डैली में क्या स्थिती है रियालिटी में ग्राउंड लेवल पे हो क्या रहा है अगर आप शराब गुटाले के मुद्दे से ले करके आप लिकर पॉलिसी पे चले जाएए अभी लेटेस जो कि शीश महल का एपिसोड रहा है पूरा देश क्या पूरी दुनिया इससे वाकिफ हो चुकी है कि कितनी कोई समवेदना दूर दूर तक देखने के लिए नहीं मिली वहाँ पे केजरिवाल जी अपने घर का अपने घर के रेनुवेशन के लिए फंड साइन कर रहे थे ये कहा की नहतिकता हुई आप आम आदमी के बल पर आये थे आपने आम आदमी की क्या चिंता करी आपने कहीं कुछ सोचा आज के समय की अगर मैं बात करूँ अभी ओफ लेट गए बीते एक मई से लेकर के साथ मई तक का जो जीवी पन्त का एपिसोड रहा है अभी हम कुछ दिन पहले फिर धरने प्रदर्शन पे बैठे थे और उस महिला का जो की एक छोटे से दल से आती थी और करमचारी थी जीवी पन्त पे उस महिला का बलातकार करता है हम आदमी पार्टी का कारे करता है और उसको मा डालता है मतलब कहने में भी रूख आपती है कहीं न कहीं उस एपिसोड को सोच करके निर्वया कांड याद आता है आपने उसके घर परिवार को आपने साथ तारीक को आपने इंपॉम किया जो कि कानपुर में एक जब उनके पिता जी और बच्चों को देखा तो उनकी कंडिशन देख करके लगा कि यह हो क्या रहा है देश में हम राजधानी में रह रहे हैं तो मुझे लगता है कि केजडिवाल जी आपको यूशुड टेक सर्टेन ब्रेक यूशुड टेक सर्टेन रेस्ट इट इस हाई टाइम आपको मानसिक रूप से डीटॉक्स करने की आवशक्ता है और प्लीज आप सोचिए आप जनता के लेवल पर सोचिए कि एक आम आदमी क्या बेसिक रिक्वाइर्मेंट है आपने वो सारी चीजें तो छोड़ दी आप भूल गए बट किस जरेक्शन में चल पड़े तो आज महिला मोड़ जाए इसी के लिए यह फूल आप तक वर्चुली मैं पहुचारी हूँ केजडिवाल जी काइनली टेक सर्टेन रेस्ट आप अपने आपको अपनी बुद्धी को शांत कीजिए और आप सोचिए वापस से रीविजिट करिए वापस से रीथिंग करिए आपने अपनी जर्नी कहां से शुरू करी थी और आप कहां पहुच गए आप इतनी नीचता पे गिर गए है केजडिवाल जी देखे टेंपरेचर जो है वो दिल्ली का बढ़ता जा रहा है धूप तेज हो रही है महिलाएं भी यहां पर तमा मुझे दिख रही है लेकिन यहां किस बात के लिए हीट अप हो रहा है महौल उस पे भी बात कर लेते हैं किस वज़े से प्रदेशन कर रही है किस लिए गट अपने आपको संभाल लिए और दिल्ली के लिए कुछ तो कीजिए तो हाथों में यह गुलाब के फूलों का पूरा गुच्छा लिए ही महिला मोर्चा की अध्यक्ष है योगिता जी यह फूल कैसे देंगे आज वो घर तक तो नहीं जाने देंगे हमको तो घर तक तो छोड़ो पुलिस ने यही रोक दिया है तो हम यह यहीं उनके दर्वाजे पर रख कर जाएंगे तांकि उन तक मैं आशा करती हूँ कि यह संदेश भी पहुँच जाएगा और कही ना कहीं केजरिवाल जी अपनी सोच को बदलेंगे और दिल्ली के विकास की तरफ आगे कदम बढ़ाएंगे और यह गेट वेल सून क्यों क्या क्या इसा कारण है जिसके लिए प्रदर्शन तक करना पड़ रहा है देखिए आप पूरे कारेकाल को याद करिए केजरिवाल जी के उस प्रदर्शन को भी याद कर मैं यह नहीं कह रही कि वो सरकारी गाड़ी में न चले, वो काफिले के साथ चलते हैं, वो वियाई पी नमबर के साथ चलते हैं, जिस टाइमें पूरा करोना फैल रहा था ये इसीलिए मैंने कहा कि companies पूरे दिल्ली को ऑक्सिजन की जारूरत थी, वो अपने कमरों के designing कर रह अपने बात्रूम बना रहे थे, अपने कम घर का विकास कर रहे थे, अपने या स्विमिंग पूल बना रहे थे, दिल्ली की जंता पानी से तरस्त रहती है, उस स्विमिंग पूल की उनको क्या जरूरती यही उनकी मानसिक्ता दिखाती है, वो कहते थे कि हम भरष्टाचार को ह लेके चल रहे हैं यह उनकी दूसरी मानसिक्ता देख लीजिए उसके साथ साथ आपने दिल्ली को जितने वादे कि आप सिर्फ एक ही बात कहते रहते हैं कि हमें केंदर सरकार काम नहीं करने देती आप ही ने एक साइस पॉलिसी बनाई हमने तो नहीं बनाई अगर हमने नहीं तो आपने बनाई तो अगर वो ठीक थी तो वापस क्यों ली वह आपको वापस लेनी पड़ी ये भी आपकी मानसिक्ता को दर्शाताइ है आपके हर काम आपकी मानसिक्ता को दर्शाते है मुझे तो लगता है केजरिवाल जी कहीं आप मैडिटेशन और उसके लिए जाए ताकि दिल्ली का कुछ अच्छा विकास कर पाएं और ये काम कहना बंद करें कि हमको सरकार काम करने नहीं देती, अधिकारी भी आपसे परिशान हैं, ये बात भी हम नहीं कहरें, अधिकारी शिकायत कर रहे हैं चलिए तो ये कह रही हैं कि मडिटेशन का कुछ टाइम ने देके तमाम महिलाएं यहाँ पर खड़ी हैं, लेकिन इनों ने मेरा ध्यान खीचा है अपनी तरफ, क्योंकि जैसे ही गाड़िया जो है रेड लाइट पर रुपती हैं, ये अपना प्लैकार्ट लेके उस तरफ बर अकेले हम लोग तो पार्टी के हैं, लेकिन जनता भी बहुत दुखी है, इनों ने जिस तरीके से करोना टाइम पे, जिस टाइम पे की कंस्रक्शन मना था सबको, इनों ने खुद बैन करा रखा था, अपना नियम अपने लिए तोड़ रहे थे, कितनी जादा इनके मन में अरा जकता है और डिक्टेटर्शिप है, यह इससे जाहिर होता है, ऐसे डिक्टेटर का एक डिक्टेटर का एक डिक्टेटिक स्टेट में रूल करना खत्रे जखाली नहीं है, अभी आपको पता होगा, पंजाब में एट जो रिपोर्टर थी, उसको इसलिए जेल भीजवा पाया, उस टाइम पे क्या यह गैस नहीं दे सकते थे, गरीबों के लिए ऑक्सीजन नहीं दे सकते थे, हाई हाई मचा रहे थे, यहाँ पर दिल्ली में त्राही माम मची हुई थी, इन्होंने कुछ नहीं किया, उस पैसे से इनको जनता की बदत करनी थी, और यह अपना पे भेरे में अगर कहूं तो यहाँ पर फिलहाल रोका हुआ है, बारिकेट करके, यह रास्ता, यह माइनर इंकन्विनियंस रहे इसकी कोशिच पुलिस की तरफ से, क्योंकि में रास्ता खुला हुआ है, ऐसे में इस रास्ते को कर दिया है, यहाँ तमाम महिलाओं से बातचीत क को किया है, यह हुआ है, यहाँ तो यह ढुन टारी है, यह है।